नमस्कार, darsh news में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। देखिए, आरजेडी सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के करीबी रहे कद्दावर नेता shyam rajak ने राष्ट्रीय जनता दल से इस्तीफा दे दिया है। पिछले पाँच छह महीने में राजद छोड़ने वालों में shyam rajak नौवें नेता हैं। चार दशक से बिहार की राजनीति में सक्रिय shyam rajak का राजद से रिश्ता तोड़ना महज राजनीतिक घटनाक्रम नहीं है, इसका एक बड़ा संदेश भी है। जी हां, बता दें कि shyam rajak ने लालू प्रसाद यादव को संबोधित करते हुए अपने पत्र में कविता के अंदाज में चार पंक्तियां ही लिखी, लेकिन उसके गहरे निहितार्थ हैं। जी हां, सीधे-सीधे राजद में अपने साथ धोखा होने का आरोप shyam rajak ने लगाया है। खैर, अब जब shyam rajak ने इस्तीफा दे ही दिया है तो ऐसे में यह सवाल उठ रहे हैं कि अब shyam rajak का अगला कदम क्या होगा, आखिर उनका फ्यूचर प्लान क्या है। तो बता दें कि इसे लेकर shyam rajak ने अपनी बात रखी। दरअसल इस्तीफे के बाद shyam rajak का बयान सामने आया था, जहां उन्होंने उनके पास दो खास विकल्प होने की बात कही थी। दरअसल मीडिया कर्मियों से बातचीत के दौरान उन्होंने कहा था कि उनके पास अब दो विकल्प हैं। पहला कि फुलवारी के लोगों का जो ऋण है वह अदा करने का मौका मेरे पास है, जो दलित आज सबसे निचले पायदान पर है उनके हित के लिए काम करूं। उन्होंने कहा कि मेरा एक ही लक्ष्य है, अपने विजन पर काम करना। इसके अलावा उन्होंने दूसरे विकल्प को लेकर के कहा कि या तो किसी राजनीतिक दल के साथ जुड़कर अपने विजन पर काम करूंगा और अगर ऐसा नहीं हुआ तो राजनीति से संन्यास ले लूंगा। इस तरह से shyam rajak ने अपने फ्यूचर प्लान को लेकर के अपनी बात रखी और बड़ी बात उन्होंने कह दी है। जिस तरह से उन्होंने दो खास विकल्प बताया है उसके भी कई तरह के मायने निकाले जा रहे हैं। इस बीच बता दें कि shyam rajak वर्ष 2020 में विधानसभा चुनाव के ठीक पहले बड़ी उम्मीद लेकर राजद में लौटे थे। सरकार में मंत्री रहते उन्होंने जदयू से इस्तीफा दिया था। तब तेजस्वी यादव ने खुद उन्हें दल में शामिल कराया और राजद का राष्ट्रीय महासचिव भी बनाया। हालांकि अभी वे इसी पद पर थे, लेकिन पार्टी में खुद को हाशिए पर पा रहे थे। पिछले विधानसभा चुनाव में उनके क्षेत्र फुलवारी शरीफ से उन्हें टिकट नहीं मिला।
लोकसभा चुनाव में उन्होंने समस्तीपुर से चुनाव लड़ने का मन बनाया, लेकिन अवसर भी नहीं मिला। राज्यसभा की चुनाव की बारी आई तो यहां भी उन्हें खाली हाथ ही रहना पड़ा। लगातार इन तीन धक्कों से आहत shyam rajak ने आखिरकार अंत में राजद से रिश्ता तोड़ लिया। बता दें कि shyam rajak राष्ट्रीय स्तर पर धोबी समाज के संगठन से जुड़े हैं और वंचित समाज में उनकी अपनी पैठ है। ऐसे में जब उन्होंने इस्तीफा दिया तो एक बार फिर से उनके जेडीयू में शामिल होने की अटकलें तेज हो गई है। लेकिन shyam rajak का क्या कदम होता है आने वाले दिनों में, यह तो देखना दिलचस्प होगा। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जल्द सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।